दोस्तों, आज की इस video में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन को फुल hd में kaise record कर सकते हो। दोस्तों, वैसे तो हम लोग अपने मोबाइल स्क्रीन को नॉर्मली record कर लेते हैं, लेकिन बाद में जब उसको प्ले करते हैं, उसको ओपन करके देखते हैं तो उसमें अच्छी क्वालिटी हम लोगों को देखने को नहीं मिलती है। तो दोस्तों, आज की इस video में आपको मैं बताने वाला हूं कि कौन सा एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहिए और उस एप्लीकेशन में आपको क्या सेटिंग करनी पड़ेगी, ये सब कुछ आपको मैं इस video में बताने वाला हूँ। और दोस्तों, अगर आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से गेम प्ले की screen recording करते हैं तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट रहेगा, क्योंकि अगर आप लोग अपनी गेम प्ले को फुल hd में record करोगे तो आप लोगों की उस video में क्वालिटी जो है बहुत ही अच्छी निकल कर आने वाली है। और दोस्तों, इस video को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस video में जो एप्लीकेशन मैं आपको बताने वाला हूँ और उस एप्लीकेशन में क्या आपको सेटिंग करनी है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग अगर अपने मोबाइल फ़ोन में ये सेटिंग को अच्छी तरीके से कर लेते हो तो आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन को फुल hd में record कर पाओगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Raj Pasi यूट्यूब चैनल। और हाँ दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर से ऑन कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को आप लोग एंड तक पूरा देखना, क्योंकि इस video में जो भी सेटिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आधा अधूरा वीडियो देखकर चले जाओगे तो आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में नहीं आएगा जो इस video में अभी आप लोगों को मैं समझाने जा रहा हूँ। तो सिंपली दोस्तों, आप लोगों को कौन सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, तो सिंपली आपको जाना है प्ले स्टोर में और यहाँ पे एक्स रिकॉर्डर एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों, एक्स रिकॉर्डर एप्लीकेशन के बारे में बहुत सारे लोगों को पता है, तो यहाँ पे आप लोगों को प्ले स्टोर पे एक्स रिकॉर्डर सर्च कर देना है या फिर डी यू रिकॉर्डर सर्च कर देना है, तो ये वाली एप्लीकेशन आप लोगों के सामने आ जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए इसमें क्या-क्या सेटिंग करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पे इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का रहता है। तो यहाँ पे एक सेटिंग का बटन आता है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन आता है रेजोल्यूशन का, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और आप लोगों के सामने यहाँ पे इस तरीके से आ जाएगा। यानी कि मेरा जो स्मार्टफोन है वो टेन एटी पी सपोर्ट करता है और आप लोगों को ये देख लेना है कि आपका स्मार्टफोन कितना रेजोल्यूशन सपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ पे आप लोगों का स्मार्टफोन जितना भी रेजोल्यूशन सपोर्ट कर रहा है तो वहाँ पे इसको सेलेक्ट कर देना है। जैसा कि मेरे स्मार्टफोन में टेन एटी पी सपोर्ट कर रहा है तो इसको ये मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्वालिटी वाला ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो पे सेलेक्ट रहता है तो आप लोगों को यहाँ पे सोलह एम पी पी एस पे सेलेक्ट कर लेना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे दोस्तों फ्रेम रेट आ जाता है, इसको ओके करेंगे और ये भी बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो पे ही सेलेक्ट रहता है तो यहाँ पे आपको सिक्सटी एफ पी एस पे सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है, इसको आप लोग छेड़िएगा मत, इसको आप ऑटो पे ही रहने दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अब दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के जैसे ही आप screen recording करते हो तो कोई भी एप्लीकेशन से करते होंगे तो मान के चलिए आप लोग इसी एप्लीकेशन को यूज़ करने जा रहे हो, इसी एप्लीकेशन से रिकॉर्डिंग कर रहे हो, लेकिन ये जो पॉपअप है आपकी वीडियो में रिकॉर्ड हो रहा है तो इसको आप कैसे बंद कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों इसको बंद करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है hide record window during recording.
तो यहाँ पे इस पर टिक मार्क लगा दोगे तो ये जो ऑप्शन है आपकी वीडियो में रिकॉर्ड नहीं होगा। जैसे ही आप यहाँ पे रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, रिकॉर्ड करने जाओगे तो ये ऑप्शन जो है गायब हो जाएगा और आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन में जाकर यहाँ से बंद करना पड़ेगा। तो दोस्तों इस चीज़ का आप यूज़ कर सकते हो, इसको आप अपनी screen recording से हटा सकते हो। यानी कि जब भी आप यहाँ से रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट करोगे तो ये ऑप्शन यहाँ से चला जाएगा और आप लोगों को यहाँ से डायरेक्टली वीडियो को स्टॉप करना होगा। तो दोस्तों यही सब सेटिंग अगर आप लोग अपनी इस एप्लीकेशन में कर लेते हो तो आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन को फुल hd में record कर सकते हो। मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी जरूर से ऑन कर लेना। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही।